Hello friends, welcome back to Medical Wallah. मैं हूं विजय गुजर। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं upgrade के बारे में कि upgrade किस तरीके से करना है और क्या प्रोसेस है और क्या होने वाला है upgrade करने से, ठीक है, क्या स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आ, ओके। तो जैसे कि ये मेरा खुद का अलॉटमेंट लेटर मतलब डाउनलोड करता था, वहाँ से ओपन किया है। तो मुझे श्री गुजराती समाज होम्योपैथ कॉलेज इंदौर मिला है और मुझे वही चाहिए था, है ना, ठीक है, तो मुझे वो मिला है। तो अब हमारे पास दो ऑप्शन है, क्या, please select your choice regarding the allotment college, yes I am satisfied with the allotted college, है ना। जिन अभ्यर्थी को सहमत सेटिस्फाइड का ऑप्शन दिया उन्हें आवंटित महाविद्यालय में प्रवेश लेने हेतु जाना होगा, ठीक है। अगर आपने फर्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर दिया तो उसके बाद भी अगर आप upgrade करना चाहते हो तो upgrade नहीं कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है no I would like to go for upgradation, ठीक है। दोस्तों मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रही बोलने में, सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई सच में, तो ठीक है। ये दो ऑप्शन है हमारे पास, है ना। आप अरे यार ये क्या हो रहा है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप upgrade करना चाहते हो और अभी जो कॉलेज आपको मिला है, ठीक है, उससे आप सेटिस्फाई नहीं हो, upgrade करना चाहते हो, ठीक है, तो ठीक है, आप upgrade कर सकते हो, बट पहले पूरा वीडियो देखना, उसके बाद ही आप, ठीक है, डिसीजन लेना कि आपको क्या करना है। देखो मैं आप लोगों को रियलिटी रियलिटी जो है ना, वो रियल क्या है वो बताता हूँ, ठीक है। अगर आप upgrade करना चाहते हो ना तो बहुत बहुत सोच समझ के करना, है ना। क्यों? तो इसका रीज़न ये है कि दोस्तों मोपअप राउंड में क्या होगा, मोपअप राउंड में क्या होने वाला है कि न्यू कैंडिडेट भी रजिस्ट्रेशन करेंगे, ठीक है। तो सेम कॉलेज की सीटों के लिए अदर स्टूडेंट भी कंपटीशन में आ जाएंगे, है ना, तो कंपटीशन थोड़ा बढ़ जाएगा। और पहली चीज़ तो आप लोगों को ये बता दूं, अगर आपको फर्स्ट प्रेफरेंस मिली है ना यार, है ना, अगर आपको फर्स्ट प्रेफरेंस मिली है ना तो आप upgrade नहीं कर सकते हो, ठीक है। पहली चीज़ तो ये है, फर्स्ट मिली है तो आपको एडमिशन लेना ही है, ठीक है। अब ने, आप नेक्स्ट राउंड में उसी कंडीशन में जा पाओगे, किस कंडीशन में, उसी कंडीशन में आप नेक्स्ट राउंड में जा पाओगे जब आप upgrade करते हो, ठीक है। और upgrade करने के अलावा आप लोगों को वहाँ पर भी नेक्स्ट राउंड में मॉपअप में क्या होगा, आपको मतलब वांट टू रिटेन पर जाना और फ्रेश चॉइस पर जाना। तो आप अगर वांट टू रिटेन पर क्लिक करोगे ना तो जो कॉलेज मिला था आपको वही फिर से मिल जाएगा। बट अगर आप फ्रेश चॉइस फिलिंग करोगे तो उसमें क्या होगा दोस्तों, फ्रेश चॉइस फिलिंग में न्यू कैंडिडेट भी आ जाएंगे सेम कॉलेज के लिए, तो थोड़ा सा हो सकता है कि वो कॉलेज ना मिले, ठीक है, वो रिस्क हो जाएगा, समझ रहे हो ना, थोड़ा रिस्की है वो। तो सोच समझ कर मान लीजिए कि आपको लग रहा है, ये हर इंसान को अब थोड़ा आपको ना लंबा टाइम हो चुका है काउंसलिंग प्रोसेस को, तो ये आपको थोड़ा अंदाज़ा लगने लग गया होगा कि हमें मिल सकता है या नहीं मिल सकता है, ठीक है। तो आप थोड़ा सोचिएगा उसके बारे में, अपग्रेड के बारे में ना। अपग्रेड अब मॉपअप के लिए करना थोड़ा सा रिस्क ज़रूर है, ठीक है, आप कर सकते हो, ठीक है, but first choice first preference जिसे मिली है ना वो लोग बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मुझे नहीं मिला, मतलब मेरे में आ रहा रीज़न, मैंने फर्स्ट पे गवर्नमेंट कॉलेज डाल दिया था होम्योपैथ के भोपाल का, ठीक है, इसलिए मुझे जो है नहीं मिला है, ठीक है। मतलब अपग्रेड का ऑप्शन मेरे पास आ रहा है, बस जिनने फर्स्ट चॉइस, जिनको फर्स्ट प्रेफरेंस मिली है ना, उनके पास ये ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, समझ रहे हो ना। चलो ठीक है, मैं मान लेता हूँ। मान लीजिए आप यहाँ पर ये भी है, आप अगर दोनों ऑप्शन पर क्लिक नहीं करते हो तो क्या होगा नेक्स्ट राउंड के लिए, ठीक है। तो दोस्तों आपको कहीं ना कहीं क्लिक करना पड़ेगा, क्योंकि आप मॉपअप से बाहर भी हो सकते हो ना, क्योंकि ये सेकेंड राउंड मेन मतलब मेनली दो राउंड ही होते हैं, उसके बाद में जो राउंड आ जाते हैं ना वो मॉपअप स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आप अपग्रेड पर क्लिक करते हो तो नेक्स्ट राउंड में चले जाओगे, बट अगर आप अपग्रेड पर क्लिक नहीं करते हो ना तो आप नेक्स्ट राउंड में नहीं जा सकते हो, ठीक है। तो आप अगर आपके कुछ और डाउट है तो कमेंट करिएगा, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को, ठीक है। ओके, चैनल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक भी करना। तो दोस्तों और हाँ, जो आपने आ, स्टार्ट में जब रजिस्ट्रेशन हुए थे तब जो सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया था ना, वो आपकी जो फ़ीस रहेगा उसी में इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। मान लीजिए आपकी फ़ीस टू लाख है, ठीक है, तो आप one lakh ninety five thousand ही कॉलेज में दोगे, ठीक है। आपके जो फाइव थाउजेंड है ना वो उसी में इंक्लूड हो जाएंगे, ओके। तो अपग्रेड रिगार्डिंग सारे डाउट क्लियर हुए हैं या नहीं हुए हैं, क्योंकि मुझे सर्दी हुई है तो मैं सच में समझ में भी नहीं आ रहा मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। कुछ चीज़ें छूट भी रही है, हो सकता है, तो एक बार फिर से दोहरा देता हूँ सारी चीज़ें ताकि आपको क्लियर हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो अब ये देखो दो ऑप्शन है हमारे पास। फर्स्ट ऑप्शन ये है yes I am satisfied with the allotted college. अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको यहाँ पर क्लिक करना ही पड़ेगा, और अगर आपको ना फर्स्ट प्रेफरेंस मिली है तो फिर तो आपको कंपलसरी जाना ही है कॉलेज में एडमिशन करवाने, फिर तो आपके पास ये ऑप्शन भी नहीं आ रहे होंगे, राइट। तो फर्स्ट ऑप्शन इसलिए अगर आप अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना चाहते हो फर्स्ट पर क्लिक कर सकते हो और एडमिशन करवाने जा सकते हो, ठीक है। अगर आप अपग्रेड पर करना चाहते हो तो ठीक है, आप अपग्रेड पर जा सकते हो, पर ये बोलूँगा मैं कि उसमें रिस्क रहेगा, ठीक है, रिस्क है वो। उसमें ये नहीं कि आपको आपकी अभी की सीट कंफर्म रहेगी। फर्स्ट राउंड में जिन लोगों ने अपग्रेड किया था ना उन्हें क्लियर हो ही गया होगा कि अगर आप नेक्स्ट अपग्रेड पर क्लिक करते हो और वांट टू रिटर्न पर क्लिक ना करके फ्रेश चॉइस फिलिंग करते हो ना, तो जो अभी का कॉलेज है ना वो लास्ट में फिल हो जाता है। इसका मतलब है कि अगर आपके आपको अगर सेम कॉलेज में अगर आपसे ज़्यादा कोई मार्क्स, अगर एक सीट बची है मान लीजिए वो कॉलेज में, और वही उसके लिए अगर मॉपअप के थ्रू कोई ज़्यादा नंबर वाला कैंडिडेट आ जाता है तो ये सीट आपकी जा सकती है, ठीक है। इसीलिए जब आप चॉइस फिलिंग करते हो ना तब वांट टू रिटर्न का ऑप्शन आता है कि आप फिर से वही कॉलेज में जाना चाहते हो क्या, अगर जाना चाहते हो तो आप वांट टू रिटर्न पर क्लिक कर सकते हो, ठीक है।
दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना यार, है ना, बस इतना ही आपसे रिक्वेस्ट है। तो और दोस्तों ठीक है, बाकी तो मुझे लग रहा है कि आप लोगों को क्लियर हो ही गया होगा दोनों ऑप्शन में जिन लोगों को डाउट था। और कुछ लोग मेरा भी पूछ रहे थे आपको कौन सा कॉलेज मिला, तो मुझे श्री मतलब ये एस के आर पी में ही जाना था, है ना, क्योंकि हाँ आप लोगों का ये भी डाउट है कि यार सब लोग आयुर्वेद आयुर्वेद में जा रहे हैं तो होम्योपैथ में क्या स्कोप है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है। आज ही मैंने ayush जो डिपार्टमेंट है ना इंडिया का, उसका एक पोस्ट देखा था होम्योपैथ को लेकर, है ना, तो काफ़ी अच्छा। ऐसा कुछ नहीं है कि आयुर्वेद का स्कोप है होम्योपैथ का स्कोप नहीं है, होम्योपैथ का भी अच्छा खासा स्कोप होने वाला है, ठीक है। जिन लोगों को होम्यो bhms मिला तो कोई दिक्कत नहीं आ रहा है ना, खुश रहो बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं, हर चीज़ बेस्ट है, कोई मतलब इसके कार बहुत सारे इशू हो सकते हैं लेने का, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी ठीक है, ठीक है, मुझे इंदौर में जाना था और कॉलेज भी ठीक है, bhms ही करना था, तो मैंने यही लिया है, ठीक है, ओके। अगर कुछ और डाउट तो आप कमेंट कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों मैं सभी का, मेरे पास व्हाट्सएप पे भी मैसेज आ रहा है तो मेरी हालत देख सकते हो, इस हालत में सबका रिप्लाई नहीं कर सकता, ठीक है, बड़ी मुश्किल से वीडियो ही बना पा रहा हूँ, ठीक है, thank you.